नमस्कार साथियों सित कालिन सत्र है और माहोल भी शीती रहेगा दोहजार चोविस का अंतिम कालखन चल रहा है देश पुरे उमंग और उत्सा के साथ दोहजार पचीश के स्थ्वागत की तैयरी में भी लगा हुआ है जाद्यों सांसत का ये सत्र अनेक प्रकार से विशेश है और सबसे बड़ी बात है हमारे सम्विधान के पच्चतर साल की यात्रा पच्चतर्वे साल में उसका प्रवेश ये अपने लोक्तंत्र के लिए एक बहुत ही उज्वल अवसर है और कल सम्विधान सदन में सब मिलकर के सम्विधान के पच्चतर्वे वर्ष की उसके उत्सव की मिलकर के शुरुवात करेंगे सम्विधान निर्माताओं ने सम्विधान निर्मान करते समय एक एक बिन्दू पर बहुत विस्तार से बहस किये और तब जाकर के ऐसा उत्तम दस्तावेज हमें प्राप्त हुआ है और उसके एक महत्वपुनिकाई है हमारी साउसद हमारे साउसद भी और हमारी साउसद भी पार्लामेंट में स्वस्थ चर्चा हो ज्यादा से ज्यादा लोग चर्चा में अपना योगदान दें दुर्भाग्य से कुछ लोगों ने अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए जिनको जनता ने अश्विकार किया है देश संसद को भी मुठी भर लोगों के फुर्दंग बाजी से कंट्रोल करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं उनका अपना मकसद तो संसद की गतिविती को रोकने से ज़्यादा सफल नहीं होता है अब देश की जनता उनके सारे गयवारों को काउंट करती है और जब समय आता है तो सजा भी देती है लेकिन सबसे ज़्यादा पीड़ा की बात यह है कि जो नए संसद होते हैं नए विचार नए उर्जा लेकर क्या आते हैं और ये किसी एक दल में नहीं सभी दल में आते हैं उनके अधिकारों को कुछ लोग दबोत देते हैं सदन में बोलने का उनको अवसर तक नहीं मिलता है लोगतांत्रित परंपरा में हर पीड़ी का काम है आने वाली पीड़ीों को तयार करे लेकिन 80-90 बार जनता ने जिनको लगातार नकार दिया है वे न संसद में चर्चा होने देते हैं न लोगतंत्र की भावना का सम्मान करते हैं नहीं वो लोगों की आकांग शाहों का कोई महत्व समझते हैं उनका उतके प्रदिक वो दाईत्व है वो को समझ पाते हैं और उसका परणाम है वो जनता की उमीदों पर कभी भी खरे नहीं उतरते हैं और परणाम स्वरूप जनता को बार बार उनको रिजेक्ट करना पड़ रहा है साथ यह सदन लोगतंत्र की दोजार चोबिस के पार्लामेंट की चुनाव के बाद देश की जनता को अपने अपने राज्यों में कुछ स्थानों पर अपनी भावना अपनी विचार अपने अपिक्षाएं प्रगट करने का आउसर मिला है उसमें भी दोजार चोबिस के लोगत्रभा के चुनाव के नतीजों को और अधिक ताकत दी गई है राज्यों के द्वारा और अधिक बलप्रदान किया गया है और अधिक समर्तन का व्याब बढ़ा है और लोगतंत्र की ये शर्त है कि हम जनता जनार दन की भावनाओं का आदर करें उनकी आशा अपेशाओं पर खरा उतरने के लिए दिन राप मेहनत करें मैं बार बार खास करके विपक्ष के साथियों से आगरे करता रहा हूँ और कुछ विपक्ष बहुत जिम्मेदारी से वहवार करते भी हैं उनकी भी इच्छा रहती हैं कि सदन में सुचार रुठे काम हो लेकिन लगातार जिनको जनता ने नकार दिया है वे अपने साथियों की बात को भी दबोद देवेते थे उनकी भावनाओं का भी अनादर करते हैं लोगतंत्र की भावनाओं का अनादर करते हैं मैं आशा करता हूँ कि हमारे नए साथियों को आउसर मिले सभी दल में नए साथी है उनके पांस नए विचार है भारत को आगे ले जाने के लिए नई नई कलपनाएं है और आज विश्व भारत की तरफ बहुत आशा भरी नजर से देख रहा है तब हम सौसत का समय का उप्योग वैश्विक स्थर पर भी भारत के आज जो सम्मान बढ़ा है भारत का प्रती जो आकर्षन बढ़ा है उसको बल प्रदान करने वाला हमारा व्यवार रहना चाहिए विश्व के अंदर भारत को ऐसे आउसर बहुत कम मिलते हैं जो आज मिला है और भारत की संसत से वो संदोष भी जाना चाहिए कि भारत के मद्दातां उनका लोगतंत्र के प्रती समरपन उनका संविधान के प्रती समरपन उनका संसदिये कारिये पद्ददी पर विश्वास संसद में बैठे वी हम सब को जनता जनारदन की इन भावनाओं पर ख़रा उतरना ही पड़ेगा और समय की मांग है हम अब तक जितना समय गवा चुके हैं उसका थोड़ा पस्चाता आप करें और उसका परिमारदन करने का उपाई यही है कि हम बहुती तंदुरस्त तरीके से हर विशे के अनेक पहलूँ को संसद भवन में हम उजागर करें आने वाली पीडिया भी पड़ेगी उसको उसमें से पेड़ना लेगी मैं आशा करता हूँ कि यह सत्र बहुत ही प्रणामकारी हो समिधान के 55 वर्ष की शान को बढ़ाने वाला हो भारत की वैश्विक गरिमा को बल देने वाला हो नए संसदों को अउसर देने वाला हो नए विचारों का स्वागत करने वाला हो इसी भावना के साथ मैं पिर एक बार सभी मान्य संसदों को उमंग और उत्षा के साथ इस शत्र को आगे बढ़ाने के लिए निमतित करता हूँ स्वागत करता हूँ आप सब साथियों का भी बहुत बहुत धन्यवाद